बिंद शेत्र के ये पहिल बगेली न्यू चैनल में हम कनिस्तिवारी अपना पंचेर का प्रणाम करी थे आज 17 सितंबर बिंद के कद्दावर नेता दादा स्रीनिवास्तिवारी के जन्म दिवस दादा सिन्यवास्तिवारी अपने चाहे वाले नखीतिर सफेज सेर कहे जार रहे हैं दादा कहे जार रहे हैं दादा बिंध मां बगेली मां अपने स्रेष्ट का सम्मान दे के एक उपनाम आए और दादा आज अपने बीच नहीं आहीं गिन्तु पूरा विंद उनकर आज यह जन्म दिवस मनाई के उनका भावीनी स्रद्धांजली देता है और उस्रद्धास शुमन और पितकरल लाग है जो उने इसलसले मां आज MP संदेश के यह विसेश सीरीज दादा का समर्पी थी और दादा सिन वास्तिवारी जन्यन के आवाज कीसा बने उनकर संगहर्स कैसा रहा आज हम अपना का बताओ कि दादा सिनी वास्तिवारी के राजनीतिक जीवन कहां से सुरूबा और कैसा काउग्रेस पार्टी में आएं और कद्दावर नेता बने अपना का बताओ दी दादा सिनी वास्तिवारी 10 साल लगातार विधान सभा ध्यक्ष गये धाई साल के कारिकाल उनकर उपाध्यक्ष के रूप मा रहा अपना का बताय दी दादा के यह कहानी के सुरुवात कैसाब है दादा मन्गमां से पहिल बिधानसभा चुनाओ लडिन किंतु एके पीछे एक बड़ी कहानी है दादा 1948 मा समाजवाधी पार्टी बिंद प्रदेश के निर्मित करिन जवने मां 1922 मां पहिल मन्गमां बिधानसभा चुनाओ लडिन किंतु ओके पीछे कव कहानी है उनके मित्र के जव बहुत मीठी कहानी है कहा जात है कि दादा जब 1952 मां पिधानसभा चुनाओ लड़ाई की तिर समाजवाधी पार्टी के प्रत्यासी बने तब उनके पास चुनाओ लड़ाई का पैसा नहीं रहा तो उनकर मित्र कामता तिवारी जो मन्गमां ही कहा ही उनके द्वारा आपन घर के सोना रीवा मां गिरिवी रखके 500 रुपिया लावागा और जो दादा का देखे 1952 मां पहिल बिधानसभा चुनाओ दादा के द्वारा जीतागा फिर का रहा वा समाजवाद के नेता प्रकरवक्ता राजनीतिक कुसल व्यक्ति वा बनीगा जन जन के नेता फेका रहा या सिलसिला जारी होई गया अपना का बताए दी कि दादा 1972 मां जब बिधानसभा से बिधायक निर्वाजित भें तो 1973 मां इंद्रा गांधी के द्वारा ये कहाँगा कि कौंगरेस मां जी फेका रहा दादा सेनिवास्तिवारी कॉंग्रेस में आई गे और फे लगातार कॉंग्रेस के साथ उनकर बना रहा फे अपनका बताय दी कि दादा 1980 मा जब बिधायक चुनी के आएं ता उनका पहिल बे स्वरगी अरजुन सिंग के मुख्यमंत्री काल मा उनका पहिल बे लोगस्वास्थ एवं परिवार कल्यान मंत्राले के मंत्री बना बागा दादा ओमा थोका ओके पीछे कहानी हुई कहा जात है और भववभा कि दादा उवा मंत्री पत से इस्तिफ़ोदय धीन और ओके बाद दादा लगातार बिधायक बन के सेवा करण रही गये फेक आ रहा 1990 मा फिर से दादा बिधान सभा से बिधायक निर्वाचित में और उनका बिधान सभा के उपाध्यक्ष बना बागा फे 1993 मा दिगविजय सिंग के जब सत्ता आई कॉंग्रेस मा मुख्यमंत्री बने दिगविजय सिंग तब दादा लगातार बिधान सभा अध् सफर अपना का बताई दी एक रोचक चीज की दादा का विंद के सफेज सेरों कहा जार रहा कहे की सफेज सेर बिंद के पैदाइस रही अपना का बताई दी राजा मारतन सिंग मोहन नमक सफेज सेर का कुस्मी के जंगलन से पकड़े रहें और यदि अब बिस्वम कहों अपना सफेज सेर देखी थे तू अब बिंदी के सेरा है अपने सीधी रीवा से जुड़ा ओकर पूरा इतिहास है और दादा का चाहे वाले उनके निर्भीक और राजनेता इस पस्ट भक्ता के चलते उनका सफेज सेरा कहर रहें और साथ मा उनका दादा नाम से उनकर एक अलग से उपमा देर रहें और उनका अपन हर घर के सक्स मानर रहें दादा के शोभाव मां लोग बताबत हैं कि ऐसा रहा कि उनकर सोभाव हर अपने छेतर के लोगन का यह बर नहीं कि वो बिधान सबा छेदर तक सीमित रहें वो पूरा मध्यप्रदेश का अपन घर माना रहें परिवार माना रहें लोगन के मदद करर रहें उनके सुख दुख में समलित हो रहें एहिं से दादा सर्व मानने रहें सर्व कल्पनी रहें काहे कि आज यदि दादा के स्विकार रोकती है तो दादा के या कारी कुसलता के चलते है फेका रहा दादा 93 साल के उम्र मा बिंद से अलविदा कह दिहिन और अपने चाहे वालें का यतीम कह दिहिन आजओ उनकर चाहे वाले या दादा के कुछ गाना के एक पंक्ति हम सुनाओ जो उन्हें का याद कई के भावु खोई जाते हैं और कहाते हैं दादा तोहरे जनम दिनामा सलगा रीवा तूट परी बहुत बहुत धन्यवाद तूट परी दादा तोहरे जनम दिना मास बुष्यला रीवा तूट परी दादा तूवरे जनम दिनामा सलगा रीवा तूट परी